नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल टेक्निकल फ्रेंड में। दोस्तों, आज की वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट और यूजफुल होने वाली है। आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि आप घर बैठे अपने मोबाइल या लैपटॉप से यूनियन बैंक में ऑनलाइन सेविंग अकाउंट खोल सकते हैं, वो भी जीरो बैलेंस के साथ, जिसमें आपको एटीएम भी मिलेगा, जिसे डेबिट कार्ड कहा जाता है, और जो चेकबुक भी आपको मिलेगा, एसएमएस बैंकिंग सेवाएं मिलेंगी और मोबाइल बैंकिंग भी सेवाएं मिलेंगी। सारी जो है आपको फैसिलिटी मिलने वाली है। सबसे पहले आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस जो है वेबसाइट पे आ जाना है यूनियन बैंक के, वरना आप लोग डायरेक्ट आ सकते हैं। वेबसाइट का मैं नाम बता देता हूँ, union bank of India dot C O dot in. इस वेबसाइट पे आएंगे तो कुछ ऐसा इंटरफेस आपको मिल जाएगा। अब आपको लेफ्ट साइड में ऊपर की तरफ देखेंगे, अगर मोबाइल में है आप लोग तो थ्री लाइन दिखाई देगी। इस थ्री लाइन पर आप लोग क्लिक करेंगे और लैपटॉप में है तो डायरेक्ट आप लोगों को यहाँ पे नीचे की तरफ अप्लाई ऑनलाइन का ऑप्शन जो मिलता है वो डायरेक्ट मिल जाएगा। और यहाँ पे आपको क्या करना है, अप्लाई ऑनलाइन पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको सेविंग अकाउंट का ऑप्शन दिखाई देगा, आपको सेविंग अकाउंट पर क्लिक करना है। जैसे आप लोग सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर देंगे, इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को अगले पेज पर रिडायरेक्ट किया जाएगा, जहाँ पे अकाउंट खोलने की फॉर्मेलिटी पूरी होती है। यहाँ पे क्लोज का ऑप्शन दिखाई देगा, इस पर आप लोग क्लिक करके क्लोज कर दीजिएगा। अब यहाँ पे देख सकते हैं हम लोग पेज पर आ जाते हैं जहाँ से अकाउंट ओपन किया जाता है। और आप लोग वीडियो के एंड तक दोस्तों बने रहिए, सारा प्रोसेस मैं आपको लाइव प्रूफ करके दिखाने वाला हूँ एंड तक। अब यहाँ आप देखेंगे आपको पहले स्कीम टाइप चूज करना है, जैसे कि यहाँ पे सेविंग अकाउंट है, यूनियन डिजिटल सेविंग अकाउंट है, पर्सनल अकाउंट है। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूँ आपको कैसे क्या चूज करना है। सेविंग अकाउंट जो है नॉर्मल है, जनरल है सेविंग अकाउंट, और यहाँ पे जो है यूनियन डिजिटल सेविंग अकाउंट है, हम इसके द्वारा जो सेविंग अकाउंट खोलेंगे जीरो बैलेंस के साथ, तो हमें जो है यूनियन डिजिटल सेविंग अकाउंट का ऑप्शन इस पर क्लिक करना है। अब इसके बाद आधार नंबर आप लोगों को यहाँ पे इंटर करना है, जिसका बैंक खोलना, अकाउंट खोलना है। आधार नंबर इंटर करके यहाँ पे सबमिट का ऑप्शन है, सबमिट के ऑप्शन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप लोग सबमिट पर क्लिक कर देंगे, जो आधार नंबर जिस मोबाइल नंबर से रजिस्टर्ड है उस पर ओटीपी आएगा। ओटीपी यहाँ पे क्लिक डाल के वैलिडेट कर दीजिएगा। इसके बाद ऑटोमेटिक यहाँ पे वो नाम उठा लेता है, जेंडर ऑटोमेटिक सेलेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पे आपको फादर नेम लिखना है, जिसका अकाउंट खोलना है, जिसका आधार नंबर आप यहाँ पे डाले हैं, फादर नेम। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे मदर नेम का ऑप्शन मिलता है, मदर नेम डालना है। Date of birth automatic select हो जाता है, आधार नंबर हमने क्योंकि वेरीफाई किया इसलिए। अब इसके बाद मोबाइल नंबर आप यहाँ पे डाल सकते हैं, और ये जो कंपलसरी है सारे जो है यहाँ पे फीचर आपको जो भी ईमेल आईडी, पैन कार्ड जो भी मांग रहा है सारा कुछ आपको यहाँ पे डालना है। इसके बाद आपको स्टेट चूज कर लेना है, जो भी आपका स्टेट है, यूपी, बिहार, दिल्ली, झारखंड, जो भी स्टेट है यहाँ चूज कर लीजिए। इसके बाद डिस्ट्रिक्ट पर क्लिक करके आप अपना ज़िला या तो कहें डिस्ट्रिक्ट चूज कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे देख सकते हैं मैं यहाँ पे अपना डिस्ट्रिक्ट चूज कर लूँगा। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को जो जो प्रेफरेंट ब्रांच है, यानी आपका जो नज़दीकी ब्रांच है या जिस ब्रांच को आप चूज़ करना चाहते हैं यूनियन बैंक की, वो आप यहाँ से चूज कर लीजिए। इसके बाद आप लोगों को यहाँ पे कंफर्म कर देना है। तो चलिए मैं चूज कर लेता हूँ, सारा कुछ यहाँ पे भर देता हूँ। इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करता हूँ। जैसे ही दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हमने जो है कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, इसके बाद अगले पेज पर हम लोग आएंगे। यहाँ पे आप लोग देखेंगे कुछ डिटेल और मांगता है, जैसे कि परमानेंट एड्रेस क्या है। तो यहाँ पे हमें जो है एड्रेस डिटेल भरना है, परमानेंट एड्रेस चूज कर लीजिए। हाउस नंबर है, विलेज ऑटोमेटिक सेलेक्ट है, सिटी अपना अपना चूज कर लीजिए, पिन कोड यहाँ पे इंटर कर दीजिए। अगर दोनों एड्रेस सेम है, कम्युनिकेशन एड्रेस परमानेंट एड्रेस, तो यहाँ पे जो चेकबॉक्स है उस पर क्लिक कर दीजिए। इसके बाद आप अपना ऑक्यूपेशन व्यवसाय चूज़ कर लेंगे, स्टूडेंट हैं या क्या हैं, कृषक हैं, डॉक्टर हैं, जो भी हैं। इसके बाद रिलीजन हिंदू मुस्लिम जो भी हैं आप यहाँ चूज़ कर लेंगे। एनुअल इनकम आपकी लगभग इनकम जो है कितने सालाना इनकम लेस देन पचास हज़ार जो भी आपकी इनकम है, यहाँ से इनकम ऑफ सोर्स आपका क्या है यहाँ पे आप लोग चूज़ कर लीजिए। सैलरी है, पेंशन है, रिटेल है या अदर है, तो यहाँ पे जो भी चूज़ करना चाहते हैं आप चूज कर लीजिए। इसके बाद नेटवर्थ, नेटवर्थ यानी आपकी टोटल नेटवर्थ कितनी, लगभग दस लाख तक है, यानी यानी दस लाख से कम है, जो भी आपकी चूज कर लीजिए। यहाँ पे दस लाख से कम ज़रूर चूज करना पड़ेगा क्योंकि उनमें से एक ज़रूर चूज करना। प्लेस ऑफ बर्थ आपका जन्म कहाँ पे हुआ है। इसके बाद date of birth, country of birth यानी आपका जन्म किस कंट्री में हुआ है, तो हम यहाँ पे इंडिया चूज कर लेंगे। इसके बाद जो भी आपका कंट्री चूज कर लीजिए। इसके बाद ये नन है तो इसको आप लोग नन ही रहने दीजिए, यहाँ पे आपको कुछ भी नहीं करना है। इसके बाद मैरिटल स्टेटस पर क्लिक करके आप सिंगल हैं या मैरिड हैं आप चूज कर लीजिए। इसके बाद आप लोगों को कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग कंटिन्यू के बटन पर क्लिक कर देंगे, इसके बाद आप लोग अगले पेज पर आएंगे जहां पे आपको नॉमिनी डिटेल फिल करनी है। नॉमिनी डिटेल का मतलब होता है आपके अलावा आपके घर का किसी को भी आप नॉमिनी बनाना चाहते हैं तो यहाँ पे बना सकते हैं। यहाँ पे जैसे नॉमिनी नेम है, नॉमिनी से आपका रिलेशन क्या है, आप अपने फादर को नॉमिनी बना रहे हैं, मदर को, जो भी डॉटर को, ग्रैंड फादर, ग्रैंड मदर, जो भी चूज करना चाहते हैं चूज कर लीजिए, उनका नाम लिख दीजिए। नॉमिनी एड्रेस, नॉमिनी का एड्रेस क्या है, सेम एज परमानेंट एड्रेस या सेम एज कम्युनिकेशन, जो भी आपका है नॉमिनी एड्रेस यहाँ से चूज कर लीजिए। इसके बाद यहाँ पे आप लोगों को नॉमिनी का यहाँ पे नॉमिनी इज माइनर यानी माइनर है तो नो कर देना है, सॉरी जो माइनर है तो यस, नहीं तो नो कर देना है। नाबालिग मतलब होता है माइनर मतलब दोस्तों। और ये पहला ऑप्शन है नो रहेगा और दूसरा ऑप्शन यस रहेगा। इसके बाद आपको नीचे अदर फैकल्टीज़ का ऑप्शन मिलता है जिसमें आपको एटीएम डेबिट कार्ड देखने को मिलता है, इस पर क्लिक कर देना अगर एटीएम आपको चाहिए। बैंकिंग सेवाएं यानी मोबाइल बैंकिंग सेवाएं चाहिए तो यस कर दीजिए, इस पर चेक कर दीजिए। एसएमएस बैंकिंग चाहिए तो इस पर भी चेक कर दीजिए। और यहाँ पे चेक बुक आप लोग ऑलरेडी यहाँ पे इस पर कर दीजिए क्योंकि ये चेक बुक जो है कंपलसरी रहता है इस पर जब आप यहाँ से करते हैं ऑनलाइन पोर्टल से अगर। और यहाँ पे आप चूज कर सकते हैं चेकबुक चूज करने के बाद कलेक्ट फ्रॉम ब्रांच, ब्रांच से आप अपने कलेक्ट करेंगे चेकबुक या जो है डिलीवरी कम्युनिकेशन एड्रेस या जो आपने एड्रेस कम्युनिकेशन अपना डाला है उस एड्रेस पे प्राप्त करना चाहते हैं। तो हम जो है डिलीवरी टू कम्युनिकेशन पर क्लिक कर देते हैं।
इसके बाद कंटिन्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे हम लोग कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आप लोगों को अगले पेज पर भेजा जाएगा। यहाँ पे डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होता है। डॉक्यूमेंट में आपको चार प्रकार के डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। यहाँ पे चूज फाइल पर क्लिक करेंगे। आप अपने गैलरी से जो भी चूज़ करना चाहते हैं चूज़ कर सकते हैं, या कैमरे से आप डायरेक्ट फाइल को कैप्चर कर सकते हैं और अपलोड पर क्लिक करके यहाँ पे अपलोड कर देंगे। पहला है कस्टमर फ़ोटो, जिसका आप साइज़ वगैरह देख सकते हैं। यहाँ पे एक एमबी से कम रहना चाहिए। और जो है कस्टमर सिग्नेचर, आप अपना सिग्नेचर एक जो है वाइट पेपर पर करके अपलोड कर देंगे या डायरेक्ट कैमरे से यहाँ से कर लेंगे। इसके बाद आधार कार्ड इमेज आपका रहना चाहिए। मास्क आधार कार्ड भी आप अपलोड कर सकते हैं, जिसमें सिर्फ लास्ट का चार अंक दिखता है। और कम्युनिकेशन एड्रेस प्रूफ पर क्लिक करके आप यहाँ से जो भी एड्रेस प्रूफ चूज़ करना चाहते हैं यहाँ से चूज़ करके उसको अपलोड कर देंगे और नीचे आप सबमिट कर देंगे। और इसके बाद दोस्तों आप लोग देखेंगे एप्लीकेशन हमारा जो सबमिट हो जाता है सक्सेसफुली, हम यहाँ पे ओके कर देंगे और फाइनली आप लोगों को कुछ ऐसा इंटरफेस देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पे आप लोग थैंक यू के जस्ट नीचे देख सकते हैं रेफरेंस आईडी हमको मिल जाती है, रेफरेंस नंबर यहाँ पे आप लोग इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और डिस्ट्रिक्ट वगैरह सारा डिटेल आपको यहाँ पे देखने को मिल जाती है। और नीचे आप देखेंगे डाउनलोड एप्लीकेशन फार्म का ऑप्शन है, इस पर क्लिक करके एप्लीकेशन जो हमने भरा अभी इसको हम डाउनलोड कर लेंगे। चार कॉपी होती हैं, इनको डाउनलोड कर लेंगे और किसी जनसेवा केंद्र पर या कहीं भी जहाँ पे जेरोक्स होता है वहाँ पे इस कॉपी को निकलवा लेंगे, चारों कॉपी को। और इसका जो है डुप्लीकेट हम जो है जो भी बैंक आपने सॉरी जो है ब्रांच चूज़ किया उस ब्रांच पे जाएंगे, वहाँ पे सबमिट कर देंगे, जिसमें आपको दो पासपोर्ट साइज फ़ोटो लेकर जाने हैं और अपना आधार कार्ड पैन कार्ड लेकर ज़रूर जाएं ताकि कोई भी आवश्यकता हो तो आप वहाँ पे उसका यूज़ कर सकें। और फाइनली जैसे ही आपकी के वाई सी हो जाती है वहाँ पे बैंक पे बैंक पे जो के वाई सी करने के लिए बुलाया जाता है आपको, ये इसलिए मैं प्रोसेस बता रहा हूँ ये। और तीस दिनों के अंदर आपको जाना है, जब आप यहाँ पे सबमिट कर देते हैं तीस दिनों के अंदर ही आपको ये सारा काम करना है। के वाई सी आपको बैंक वाले करके देंगे, पूरी आपकी के वाई सी कर देंगे तो आपका जो है अकाउंट सेविंग अकाउंट जो है ऑनलाइन ओपन हो जाता है इस तरीके से आपको। लेकिन दोस्तों बैंक पर ज़रूर जाना पड़ेगा केवाईसी करने के लिए। वीडियो इंपॉर्टेंट लगे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।